साथियों नमस्कार, हमारे चैनल Ramann Vidhyarthiii में आपका बहुत-बहुत स्वागत है। आज का वीडियो imala लिखना सीखें। imala जो कि एक अरबी भाषा का शब्द है, हिंदी में कहते हैं श्रुतलेख, यानी सुनकर लिखना। हम बोलेंगे और आप सुनकर अपनी कॉपी पर लिखेंगे। आज हम एक छोटी सी कहानी लेकर आए हैं। कहानी का शीर्षक है कबूतर और शिकारी। इस कहानी को पहले हम एक बार पढ़ लें, बाद में हम इसी कहानी का imala बोलेंगे और आप अपनी कॉपी पर लिखने का अभ्यास करेंगे। तो आइए पहले पढ़ लेते हैं, बाद में हम बोलेंगे। पढ़ेंगे। एक दिन एक शिकारी ने पक्षियों को पकड़ने के लिए जाल बिछाया और जाल के ऊपर अनाज के दाने डाल दिए। कुछ देर बाद कबूतरों का झुंड आया और अनाज खाने के लालच में जाल में फंस गया। वे बहुत परेशान थे। सबने जाल के सहित एक साथ उड़ने की योजना बनाई और वे जाल को लेकर उड़ने लगे। शिकारी उनके पीछे पीछे भागा, लेकिन वह उन्हें पकड़ नहीं पाया। वे उड़ते उड़ते अपने मित्र चूहे के पास पहुंच गए। चूहे ने जाल काटकर सभी को, सभी कबूतरों को मुक्त कर दिया। तो दोस्तों ये छोटी सी कहानी है, आइए शुरू करते हैं। लिखिए आप। उम्मीद करते हैं आप अपना कॉपी और पेन लेकर लिखने के लिए तैयार होंगे। लिखिए, एक दिन एक शिकारी ने, एक दिन एक शिकारी ने, एक दिन एक शिकारी ने, एक दिन एक शिकारी ने पक्षियों को पकड़ने के लिए, पक्षियों को पकड़ने के लिए, पक्षियों को पकड़ने के लिए, पक्षियों को पकड़ने के लिए जाल बिछाया, जाल बिछाया, जाल बिछाया और जाल के ऊपर, और जाल के ऊपर, और जाल के ऊपर अनाज के दाने डाल दिए, अनाज के दाने डाल दिए, अनाज के दाने डाल दिए। कुछ देर बाद, कुछ देर बाद, कुछ देर बाद कबूतरों का झुंड आया। कुछ देर बाद कबूतरों का झुंड आया। कुछ देर बाद कबूतरों का झुंड आया। कबूतरों का झुंड आया और अनाज खाने के, और अनाज खाने के, और अनाज खाने के, और अनाज खाने के लालच में जाल में फंस गया। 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 इतना आपने लिखा होगा, मिला लीजिए अपना लिखा हुआ। एक दिन एक शिकारी ने पक्षियों को पकड़ने के लिए जाल बिछाया और जाल के ऊपर अनाज के दाने डाल दिए। कुछ देर बाद कबूतरों का झुंड आया और अनाज खाने के लालच में जाल में फंस गया। आगे लिखिए, वे बहुत परेशान थे। लिखिए, वे बहुत परेशान थे। वे बहुत परेशान थे। वे बहुत परेशान थे। सबने जाल के सहित, सबने जाल के सहित, सबने जाल के सहित, सबने जाल के सहित उड़ने की योजना बनाई। उड़ने की योजना बनाई। जाल के सहित उड़ने की योजना बनाई। जाल के सहित उड़ने की योजना बनाई और वे जाल को लेकर, और वे जाल को लेकर, और वे जाल को लेकर उड़ने लगे। और वे जाल को लेकर उड़ने लगे। और वे जाल को लेकर उड़ने लगे। शिकारी उनके पीछे पीछे भागा। शिकारी उनके पीछे पीछे भागा। शिकारी उनके पीछे पीछे भागा। इतना आप मिला लीजिए, इतना आपने लिखा होगा।
वे बहुत परेशान थे। सबने जाल के सहित एक साथ उड़ने की योजना बनाई और वे जाल को लेकर उड़ने लगे। शिकारी उनके पीछे पीछे भागा। आगे लिखिए, लेकिन वह उन्हें पकड़ नहीं पाया। लेकिन वह उन्हें पकड़ नहीं पाया। लिखिए, लेकिन वह उन्हें पकड़ नहीं पाया। लेकिन वह उन्हें पकड़ नहीं पाया। वे उड़ते उड़ते वे उड़ते उड़ते वे उड़ते उड़ते अपने मित्र चूहे के पास पहुँचे। वे उड़ते उड़ते अपने मित्र अपने मित्र चूहे के पास पहुँचे। अपने मित्र चूहे के पास पहुँचे, पहुँच गए, माफ करना, अपने मित्र चूहे के पास पहुँच गए। पहुँच गए लिखना, माफ कर देना, हमने पहुँच गए बोल दिया था। अपने मित्र चूहे के पास पहुँच गए। चूहे ने जाल काटकर चूहे ने जाल काटकर चूहे ने जाल काटकर सभी कबूतरों को सभी कबूतरों को सभी कबूतरों को मुक्त कर दिया, मुक्त कर दिया, मुक्त कर दिया। आपने लिख लिया होगा, मिला लीजिए। लेकिन वह उन्हें पकड़ नहीं पाया। वे उड़ते उड़ते अपने मित्र चूहे के पास पहुंच गए। चूहे ने जाल काट कर सभी कबूतरों को मुक्त कर दिया। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो जिसमें हम लोगों ने इमला लिखने का अभ्यास किया। उम्मीद करते हैं एक बार में आपने बिल्कुल ठीक ठीक लिखा होगा। यदि आप कुछ शब्दों में यदि आप कुछ शब्दों को ठीक से ना लिख पाए हों तो उन शब्दों को आप अपनी कॉपी पर बार बार लिखिए और इतनी बार लिखिए कि अब की बार उन शब्दों को आप लिखें तो बिल्कुल ठीक ठीक लिखें। यदि आप ज़्यादा शब्दों में गलती कर गए हों, ज़्यादा शब्द आप ठीक से ना लिख पाए हों तो वीडियो को दोबारा देखिए, बार बार देखिए और एक बार आप देख देख कर लिख लीजिए। यदि आप ठीक से ना लिख पाए हों तो पहले आप देख देख कर लिख लीजिए, उसके बाद में इमला लिखिए, ठीक है। तो लाइक कर देना हमारे इस वीडियो को और हमारे चैनल Ramann Vidhyarthiii को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलेंगे हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय हिंदी।